अली फैक्टरी के परखच्चे उड़ा दिये, पहले हलिकॉप्टर से कमांडो उतारे, फैक्टरी के गाड को माड डाला, एरानी अफसर उठा ले गए, उसके बाद मिसाइल से फैक्टरी को तहसनेस कर दिया, अब इस्राइल चुप है और इरान बदले की आग में जल रहा, दुनिया भर के एक्सपर्ट्स, इस बात की आशंका जता रहें कि जिस तरह से अपने दो अफसरों के मारे जाने पर इरान ने इसराइल पर तीन सो ड्रोन और मिसाइल से अप्रेल में हमला किया था, इरान इस बार ऐसा कुछ कर सकता है खामनेई की सुरक्षा दिवार ठरबरा कर गिरी इसरेल ने उड़ा दी इरान की मिसाइल फैक्टरी पहाड की खोव में आईडी एफ का सबसे बड़ा आपरेशन इरान का स्लिपर सेल भी देखकर रह गया दंक इसरेल इरान जंग पुरे जोरों पर है इसरेली डिफेंस फोस हमाज के लड़ाकों को चुन चुन कर मार रही है एक जगह बरसा बारूद धूए में तबदील हो तब तक दूसरी जगह धमाखे से गाजा ही लुटता है 11 महीनों से हमाज लड़ाकों की तलाश में इसरेल सिर्फ गाजा पर ही हमले नहीं कर रहा है तहरान, लिबनान, यमन, सिर्या को भी टारगेट कर रहा है और हमाज लड़ाकों की तलाश में कतर, काहिरा, संयुक्त अरब अमिराद से लेकर लंदा तक मुसाद के एजेंट फूल ऑन एक्टिव हैं आप देख चुके हैं कि कैसे हमाज चिफ इसमाईल हानिया को मुसाद ने इरान के घर में घुसकर मारा, मकसर सिर्फ हानिया की हत्या नहीं था समर्थन कर रहे इरान को चेताउनी थी इसराइल क्लियर कर चुका है कि हमास के खात्मे की राह में जो भी आएगा अपनी मौद का जिम्मेदार खुद होगा अब ताजा हमला सिर्या पर देखिए सिर्या के मसफ शेत्र में मौझूद साइन्टिफिक रिसर्च सेंटर पर इसरेली डिफेंस फोस पहले एयर स्ट्राइक करती है यह इसलिए क्योंकि सिर्याई सेना यहाँ अपने अतिरिक्त सैनी को पून ही भेज सके फिर ग्राउंड ऑपरेशन के लिए इसरेली कमांडो हेलिकॉप्टर से उतरते ही कमांडो सेंटर के गार्ट को मारते ही यहाँ मौझूद दो चार इरानी अफसरों को उठा ले जाते ही सेंटर के यंत्रों और दस्तावेजों को भी अफसरों के साथ ले जाते ही इसके बाद मिसाइल आटाइक से सेंटर को निस्तों नाभूत कर देती है एक्सियोस के मताबिक 2018 में हिजबुला और सीरिया के साथ मिलकर ये अंडरग्राउड फैक्ट्री बनाई गई इरान ने पहाड के अंदर इस फैसलिटी को बनाया ताकि इसरेली एयर स्ट्राइक से बचा जा सके मिसाइल फैक्ट्री को लिबनान सीमा के खरी बनाया गया था ताकि हिजबुला को आसानी से हत्यार पहुँचाया जा सके सिरियाई टीवी ने इस हमले का पूरा ग्राफिकल वीडियो बनाया है ये एक केमिकल लिसर्स सेंटर है जिसका इस्तेमाल इरान और सिरिया दोनों मिलकर करते हैं इस इलाके में अक्सर सिरियाई सरकार के अधिकारियों और इरानी रिवोलोशनरी गार्ड के अफसरों की मिटिंग होती है माना जा रहा है कि जिन इरानी अफसरों को इस्रेली फोस ने अगवा किया है वो अलग-अलग चीजों के एक्सपर्ट है सिरिया के मसेफ और हमा इलाके में इरान समर्थी तातंकी समूहों के लोग रहते ही यह हमला 9 सितंबर का है इस हमले से मसेफ और हमा इलाके के 10 बिल्डिंग ब्लॉक्स पूरी तरह से खत्म हो गए मिसाइल फैक्टरी पर अचानक हमले से सिरियाई गाट्स हैरान रहके कहा जा रहा है कि मसेफ और हामा का ये रिसर्च सेंटर असल में डोन्स और रॉकेट बनाने के काम आते थी इसरेली सेना की ओर से की गई रेड पिछले कुछ वर्षों में इरान और सिरिया के खलाफ पहला ग्राउड ऑपरेशन है इस फैक्टरी की तबाही इरान सिरिया समित हिजबुला के लिए बड़ा जटका है क्योंकि यहां मिडियम रिंज की 60 मिसाइले बनाई जाती है रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ओपरेशन को लेकर इसरेली सरकार चुप है क्योंकि इसरेल नहीं चाहता कि वो कुछ ऐसा कहे जिसे एरान या सिरिया भड़क जाए इसरेल के इस उपरेशन में 15 मिलीटरी साइट को चार्गेट बना लिया जिसमें 18 लोग मारे गए हैं और 37 लोग जखमी हुए हैं 7 अक्टूबर 2023 जब हमास ने इसरेल में घुसकर 1200 लोगों का कतल कर दिया और 251 लोगों को बंधक बना लिया उसके बाद इसरेल की और से ये अब तक के सबसे सहसिक मेशन में से एक है इस मेशन में इसरेल ने अपनी और आने वाली मिसाईलों के सप्लाई लाइट भी कार दी रिपोर्ट के मताबिक सिर्या में इसरेल ने जहां रेट की वो एक अंडरगाउड मिसाइल कार खाना है इसरेल ने इसे नश्ट कर दिया, अमेरिका और इसरेल के दावे के मताबिक ये मिसाइल फैक्टरी इरान ने बनाई थी जा अला दुफ़ात मुत्तालिये, हाज अलादवान वहशी, हाज अलादवान अलहमजी, हता लाहजा नतीज़ अलिसाबात ही इरतका 18 शहीद वा सबाव त्राइटीन मुसाब जर्या इरान के विदेश मंत्राले ने हमले की निंदा की है, रिपोर्ट के मुताबिक इसरेल वाई उसेना की विश्ष्ट इकाई शाल टैंग ने एर स्ट्राइक और रेट को अंजाम दिया, यह उपरेशन बेहद समवेदन शील था, ऐसे में बाइडन प्रशासन को पहले ही इसक सूच ना दी गई थी, अमेरिका ने इस आपरेशन पर कोई आपक्ती ने भी चताई, इसरेल ने कई यह स्ट्राइक के जरिये पहले भी इरानी मिसाइल फैक्ट्जियो को तबाह किया है, सीरिया के मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसरेल ने जहा हमला क वहां एरान और सिरिया मिलकर केमिकल हत्यार बनाते थी क्या होते हैं केमिकल हत्यार Organization for the Prohibition of Chemical Weapons यानि OPCW के मताबिक केमिकल हत्यार इतने घातक होते हैं कि ये पल भर में हजारों लोगों को मौत की नीन सुला सकते ही और साथ ही उन्हें अलग अलग बिमारियों के प्रभाव से तिल तिल कर मरने को मजबूर कर सकते ही 2023 में केमिकल वेपन के वाच डॉग यानि OPCW ने घोश्रा की थी की अमेरिका आखरी देश था जिसके पास ये हत्यार मौजूद थे और इन्हें निश्ट किया जा चुका है 1997 के केमिकल वेपन कन्वेंशन के मताविक इसमें शामिल सभी देशों को सितंबर 2023 के आखर तक सभी केमिकल हत्यारों को निश्ट करना था इरान के इस सेंटर पर इसरेल के हमले के बाद ये भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या इरान बैन के बावजूद केमिकल हत्यारों का प्रोड़क्शन कर रहा है यहां आपको कुछ सबसे खत्रनाक केमिकल हत्यार के बारे में जरूर जाना चाहिए नर्व एजेंट सबसे घातक केमिकल हत्यार छोटी से डूस पल भर में जान ले सकती है चोकिंग एजेंट दम घोटने वाला केमिकल हत्यार बलड एजेंट बलड सेल पर हमला करते हैं दम घोट देते हैं ब्लिस्टिंग एजेंट शरीर पर फफोले हो जाते ही, व्यक्ति अंधा हो जाता है, जान भी जा सकती है रॉइट कंट्रोल एजेंट आंग, मूम, स्किन, फेफडे में जलन पैदा करते ही सेरिया की केमिकल फैक्टरी पर इसरेली हमले की जानकारी अगर अमेरिका को थी और उसने इसे च्छिपाया तो अब इरान के पास कोई तरक नहीं है कि वो केमिकल हत्यार बनानी की बात कबूल करें और इसरेल के खलाब हमला बोलते वैसे इस साल सेरिया में मौजूद इरान के समर्थन वाले आतंकी समुहों पर इसरेल ने 43 एर स्ट्राइक किये हैं सेरिया में इस से पहले इसरेल ने 1 अपरेल 2024 को दमिश्क में हमला किया था इस हमले में इरानी रिवलॉशनेरी गाड के 7 सदसे और 6 सिर्याई नागरिक मारे गए थे इसरेल ने इस हमले में खुद के हात होने की बात से इंकार किया लेकिन इसरेल पर हमला कर दिया 300 ज़ोन और मिसाईल दाग दी इसरेल दुनिया के उन देशों में से है जो किसी भी खत्रे को आने से पहले ही खत्व कर देता है इसके लिए उसे चाहे किसी देश के अंदर अपनी सेना ही को न भेजनी पड़े इसरेल युद भले ही हमास के खिलाफ लड़ रहा है लेकिन ये समझना बहुत जरूरी है इसरेल ये सालों से करता रहा है इसरेल का अस्तित्व अर्बो की जवीन पर खड़ा हुआ यहूदियो की घुसपैट है यानि इसरेल का समूल नाश इरान का मकसद है इसके लिए वो यमन के हुथी वी द्रोहियों को समर्थन करता है लिबनान के हिजबुला का भी समर्थन करता है यही हल सिरिया का है इरान सिरिया में उसके साथ है जो अमेरिका का विरूती है